ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मकर यानी कि कैप्रिकॉन के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि ये वीडियो है वर्ष 2025 की 25 सकारात्मक भविष्यवाणियों के बारे में। वर्ष 2024 जहां अपने अंत की तरफ है, वहीं वर्ष 2025 अपनी दस्तक दे रहा है। हम कुछ भी नई चीज़ की या किसी भी नई चीज़ की शुरुआत करते हैं तो हमेशा ये अभिलाषा होती है कि वो चीज़ एक सकारात्मक रूप में उभरे, वो चीज़ हमें सकारात्मक रूप में प्राप्त हो। इसी कारण से जब भी हम कुछ नया आगमन, कुछ भी नई शुरुआत करते हैं तो मंगलाचरण करते हैं, स्वस्ति वाचन गाया जाता है, गणेश जी की पूजा होती है, ताकि शुभता रहे, सकारात्मकता रहे। और इस वीडियो की का औचित्य भी यही है कि आपको ये बताया जाए ज्योतिष के माध्यम से कि ग्रहों की स्थिति 2025 में क्या रूप ले रही है और उनका क्या सकारात्मक प्रभाव आपके ऊपर पड़ सकता है। ऑब्वियसली जीवन में केवल अच्छा तो होता नहीं, अच्छा और बुरा साथ में ही चलता है। तो जब मैं वार्षिक राशिफल बनाऊंगा जो विस्तृत होगा काफ़ी, उसमें हर चीज़ सम्मिलित करूंगा, हर एरिया को सम्मिलित करूंगा, जैसे हर बार मैं करता हूं। लेकिन इस वीडियो को बनाने का औचित्य केवल यही है कि क्या पॉजिटिव हो सकता है उस बारे में बताया जाए, ताकि जीवन में एक उमंग रहे, एक मोटिवेशन रहे, एक इंस्पिरेशन रहे। और यकीन मानिए जो वर्ष है 2025, इसमें बहुत कुछ घट रहा है। ये वर्ष ऐसा है जहाँ पे चारों बड़े ग्रह यानी कि राहु, केतु, शनि, बृहस्पति, ये चार ग्रह हैं जिनके इर्द गिर्द ज्योतिष घूमती है। ग्रहों, ये ग्रह ऐसे हैं जिनका गोचर जीवन में बहुत बड़ा प्रभाव डालता है। तो ये चारों ही ग्रह राशि परिवर्तन कर रहे हैं और बहुत पास पास। 29 मार्च को शनिदेव, 14 मई को बृहस्पति और राहु केतु 18 या 19 मई के आसपास करेंगे। मंगल साल के शुरुआत में पतित हो जाएंगे, फरवरी में गुरु मार्गे हो जाएंगे। शुक्र बहुत लंबे टाइम तक उच्च के रहेंगे। सूर्य और बृहस्पति का एक बार योग बनेगा जो बहुत अच्छा होगा। बहुत चीज़ें हो रही हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इस वर्ष की वो है देवगुरु बृहस्पति का अतिचारी प्रभाव। देवगुरु बृहस्पति की स्पीड बहुत बढ़ जाएगी और वो आ, केवल छः महीने में राशि परिवर्तन कर लेंगे। चौदह मई को यहाँ पे आएंगे आ, मिथुन में, फिर अक्टूबर में अट्ठारह अक्टूबर को आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे। केवल छः महीने, ये अतिचारी प्रभाव है। हाँ, वापस दिसंबर में गिरकर इधर आ जाएंगे, लेकिन उनका अतिचारी प्रभाव होगा, बहुत स्पीड होगी और ये भी जीवन पर बहुत प्रभाव डालेगी। तो क्या-क्या प्रभाव रह सकता है ग्रहों का सकारात्मक, उन सभी चीज़ों की विवेचना करने का प्रयास करूंगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। जहां से आपको ज़्यादा रिलेट करता है वहां से देखिए। बस टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते कि आप बोले मकर मेरा लग्न है या लग्न राशि है तो अलग बनाइए, मेरी चंद्र राशि मकर है तो अलग बनाइए, वो पॉसिबल नहीं हो सकता। कुछ बहुत विशेष उपाय वीडियो के अंत में बताऊंगा, जो करेंगे तो सकारात्मकता की वृद्धि अवश्य होगी। शुरू करते हैं। सबसे पहली भविष्यवाणी मंगल महाराज को लेकर है। मंगल यानी कि मार्स पतित हो जाएंगे। इक्कीस जनवरी को वो आपके तीसरे घर में वापस गिर जाएंगे। आ, कई बार ऐसा होता है, वैसे मैं कई बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि कभी-कभी ग्रह जब वक्री होते हैं तो वो पीछे जाते-जाते पिछली राशि में गिर भी जाते हैं। डिपेंड करता है कि वो कितने लंबे समय के लिए वक्री हैं और उनका जब वो वक्री हुए थे तो किस डिग्री पे थे। बहुत लंबे अंतराल के लिए अगर कोई ग्रह वक्री रहता है तो वो पिछली राशि में गिर ही जाता है। तो यहाँ पर आ, मंगल छठे भाव में आ जाएंगे। हाँ, इसके अच्छे बुरे दोनों प्रभाव होते हैं, लेकिन यहाँ पे हम केवल अच्छी चीज़ों की चर्चा कर रहे हैं। आ, कोई भी ग्रह अगर पतित होता है, वापस जाता है, तो कोई अनफिनिश्ड बिजनेस पूरा करने जाता है। तो छठे भाव में मंगल है। सबसे पहले तो कोई भी लीगल कार्य अटक रहे थे, कोई लीगल का केसेस चल रहे थे, वो सॉल्व हो सकते हैं, या फिर कॉम्प्रोमाइज़ का योग यहाँ पे बन जाता है। चौथे घर के स्वामी है, प्रॉपर्टी के कारक हैं, यानी कि कुछ भी प्रॉपर्टी के वाद विवाद चल रहे थे वो सुलझ सकते हैं, बहुत अच्छा योग है। और ग्यारहवें घर के स्वामी हैं, छठे भाव में है, यानी कि कोई पैसों का केस चल रहा था, कोई पैसा रुका हुआ था, किसी ने पैसा आपका लिया हुआ था, तो उन चीज़ों को प्राप्त करने के लिए भी यहाँ पे बहुत अच्छा मौका मिलता है। छठे घर के मंगल कॉन्फिडेंस की वृद्धि करते हैं, तो कॉन्फिडेंस बहुत रहेगा और कॉम्पिटिटिव स्पिरिट बहुत रहेगी, क्योंकि मंगल और छठा भाव ये दोनों ही कंपटीशन के कारक हैं और इन दोनों की जो युति हो रही है मंगल छठे घर में, यानी कि कुछ भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है आपका, कोई कंपटीशन है, कोई इंटरव्यू है इस पीरियड में, तो आपको उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। दूसरी भविष्यवाणी ये होगी गुरु के मार्गी होने के बारे में। चार फरवरी को गुरु मार्गी हो जाएंगे, वक्री चल रहे थे। सबसे पहले तो पंचम भाव संतान का, गुरु संतान के कारक, तो संतान प्राप्ति में जो बाधाएं आई थी वो दूर होंगी। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, स्टूडेंट्स को भाग्य का साथ मिलेगा, स्टूडेंट्स को कई प्रकार के अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, स्टूडेंट्स के स्ट्रगल्स दूर होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, भाग्य के कारक हैं, वक्री हो गए थे तो भाग्य रुकता है, तो यहाँ पर भाग्य स्थान को भी देखेंगे और लग्न को भी देखेंगे, तो भाग्य का साथ प्राप्त होना शुरू हो जाएगा, रुकावटें बहुत दूर होंगी। और क्योंकि तीसरे घर के स्वामी हैं और पंचम भाव में बैठे हैं और पूरे त्रिकोण को एक्टिवेट कर रहे हैं, यानी कि बहुत प्रैक्टिकलिटी और स्किल्स दोनों ही आपके जीवन में आएंगे और उनका आप भरपूर उपयोग कर पाएंगे। बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि नवम भाव पर भी उनकी दृष्टि है और केतु ऑलरेडी बैठे हैं और पंचम के पंचम में बैठे हैं बृहस्पति। जो हायर स्टडीज़ करना चाहते थे उनके लिए भी यह समय बहुत अच्छा रहेगा। तीसरी भविष्यवाणी शुक्र।
दैत्य गुरु शुक्र, अभी तो हमने देवगुरु की बात करी, अब दैत्य गुरु शुक्र की बात करते हैं, यानी कि एग्जॉल्टेड हो जाएंगे वीनस यानी कि शुक्र आपके तीसरे घर में। अब शुक्र एक साल में एक बार एग्जॉल्टेड या उच्च के होते ही हैं, इसमें कुछ नया नहीं है, लेकिन नया यहाँ पे है कि यहाँ पर बहुत लंबे समय तक उच्च के रहेंगे। शुक्र और मंगल ये ऐसे ग्रह हैं जो करीबन दो सवा दो ढाई साल में एक बार वक्री होते हैं। बुध हर दो महीने तीन महीने में एक बार वक्री हो जाएंगे। बृहस्पति शनि साल में एक बार वक्री होते हैं, ये एक ऑलमोस्ट नॉर्मल है उनका, उनकी स्थिति। शनि और सॉरी मंगल और शुक्र ये बहुत टाइम बाद वक्री होते हैं, लेकिन होते जब हैं तो लंबे अरसे के लिए होते हैं, क्योंकि वो उनका जो वक्री होना है वो सूर्य से उनकी दूरी पर निर्भर करता है, उनकी स्पीड सूर्य के आसपास ही है, इसलिए कभी भी वक्री होंगे तो लंबे समय के लिए होते हैं। इसके पूरे पीछे पूरी एक रेट्रोग्रेडेशन की थ्योरी है, उसमें ज़्यादा नहीं जाते हुए तो यहाँ पे बात करेंगे। तीसरे घर में शुक्र उच्च के हो रहे हैं। सबसे पहली चीज़ तो क्या है, वो आपके योग कारक हैं, तो योग कारक ग्रह का उच्च का होना वो भी लंबे समय के लिए। उनतीस जनवरी को यहाँ पे आ जाएंगे और इकतीस मई तक रहेंगे, यानी कि पाँच महीने बीच में वक्री हो जाएंगे, इसी कारण से वो लंबा समय यहाँ पे बिताएंगे, लेकिन अच्छा प्रभाव देंगे। ओवरऑल योग कारक है, तीसरे घर में है, कॉन्फिडेंस रहेगा, रुकावटें दूर होंगी, लॉजिकल थिंकिंग रहेगी, स्किल्स रहेगा, साहस रहेगा, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाग्य का साथ मिलेगा, क्योंकि योग कारक ग्रह का काम होता है कार्यों को पूर्ण करना, और जब कार्य पूर्ण होते हैं यानी कि भाग्य साथ देता है, यानी कि सक्सेस की प्राप्ति होती है। तो बहुत अच्छा है आपके लिए। वो दसवें भाव के स्वामी है, तीसरे घर में है, तो ये और भी अच्छा है, स्किल्स सीख पाएंगे। दसवें घर के स्वामी राहु के साथ रहेंगे, तो जो लोग विदेश में जाने का प्रयत्न कर रहे थे उनके लिए बहुत अच्छा योग है, क्योंकि राहु भी यहाँ पे मई तक रहेंगे, तो ऑलमोस्ट साढ़े चार पाँच महीने राहु का भी उनको साथ मिलेगा। और राहु शुक्र की जोड़ी तो कमाल की होती है, क्योंकि राहु किसी के हाथ बस में नहीं आते शुक्र को छोड़कर। तो यहाँ पे आपके लिए और भी एक अच्छी चीज़ दिख रही है, इसका अवश्य अवश्य लाभ उठाइएगा। इसके साथ ही शुक्र आपके पंचम के स्वामी हैं, यानी कि लक्ष्मी स्थान और खुद लक्ष्मी के कारक हैं। अब राहु के साथ वृद्धि होती है, तो अगर आप कोई स्किल बेस्ड कार्य करते हैं ना, कोई आपका टेक्निकल कार्य है, स्किल बेस्ड कार्य है जहाँ पे स्किल्स का रिक्वायरमेंट होता है, आप यकीन मानिए आपका धन बहुत तेज गति से बढ़ेगा, जीवन बहुत तेज गति से बढ़ेगा। और शुक्र क्योंकि सप्तम से त्रिकोण में है, शुक्र विवाह के कारक है। राहु मैं कई बार बता चुका हूं, उनको जब विवाह की बात करते हैं तो एक कैटलिस्ट का काम करते हैं। राहु क्विक विवाह, क्विक मैरिज, कहीं भी देखिए ना एकदम बहुत जल्दी शादी हो गई, मतलब कि अभी बात हुई, मंगनी भी हो गई, शादी भी हो गई दो महीने के अंदर, वहाँ पे राहु का प्रभाव अवश्य होगा, क्योंकि राहु कैटलिस्ट का काम करते हैं। तो यहाँ पर जिनका विवाह नहीं हो रहा था उनका विवाह का योग भी बहुत अच्छा बन जाता है।
तो शुक्र तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देंगे और यहाँ से बैठकर उच्च के शुक्र नवम भाव को देखेंगे, यानी कि लक्ष्मी भी है और भाग्य भी है, तो ये तो सौभाग्य और लक्ष्मी दोनों ही आपको प्राप्त होंगे, यानी कि सौभाग्य लक्ष्मी का आपको साथ मिलेगा, बहुत अच्छा है। चौथी भविष्यवाणी, अब इस साल में एक बहुत विचित्र चीज़ हो रही है, वो ये है कि 29 मार्च को छह ग्रह आपके तीसरे घर में होंगे। राहु शुक्र आ गए थे, शनि आ जाएंगे 29 मार्च को, सूर्य भी यहीं पे होंगे 29 मार्च को। दो ग्रह और होंगे, बुध और चंद्रमा, उनको मैंने अंकित नहीं किया इस वीडियो में, लेकिन वो भी यहीं पे होंगे। अब ये एक आम इवेंट नहीं है, नॉर्मल चीज़ नहीं है। सालों में कई बार ऐसा योग बनता है, जब बनता है तो मैदिनी ज्योतिष के हिसाब से भी जीवन बहुत बदलता है। मंडेन एस्ट्रोलॉजी, बड़े बड़े युद्ध ऐसे टाइम पे होते हैं। उन्नीस सौ बासठ का युद्ध हो, बाकी भी एक दो युद्ध मुझे याद है कि ऐसे ही टाइम पे हुए थे। और 2022 में जो यूक्रेन और रशिया का वॉर हुआ था वो भी इसी टाइम पे हुआ था। मैंने भी इसके बारे में एक वीडियो बनाई थी कि हाँ ऐसा हो सकता है। बहुत नया चैनल था, जिसने नहीं देखा वो चाहे तो कम्युनिटी पोस्ट पे मेरे चैनल के आपको काफ़ी पीछे जाके एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें मैंने बताया है कि हाँ युद्ध होने का संभावना बहुत ज़्यादा, युद्ध हुआ भी और एक प्रकार से अभी तक चल रहा है। तो यहाँ पे उसका प्रभाव पड़ता है, लेकिन जीवन पर भी प्रभाव बहुत पड़ता है। तीसरे घर में इतने ग्रह बहुत बहुत विशेष है। आपका भाग्य साथ देगा, क्यों? क्योंकि इतने ग्रहों का प्रभाव भाग्य स्थान पर होगा और पराक्रम भी रहेगा। तो ये दोनों जो जोड़ी है ना, ये बहुत अच्छी होती है, अति विशेष होती है। रिस्क ले पाएंगे, कुछ नया कर पाएंगे, जो सोच के बैठे थे जो नहीं कर पा रहे थे वो कर पाएंगे और इसके कारण अपने जीवन में आगे बढ़ पाएंगे। तो ये जो तीन ग्रहों का, छह ग्रहों का जमावड़ा है ना तीसरे घर में, बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। एक प्रकार से आपके जीवन को एक नया मोड़ और एक नया दृष्टिकोण देगा। आपका सोचने का तरीका, आपका काम करने का तरीका, आपका चीज़ों को देखने का तरीका बदल जाएगा और इन अ पॉजिटिव मैनर। तो बहुत अच्छा ये लाभ आपको प्राप्त होगा। चलते हैं पांचवी भविष्यवाणी की तरफ, जो कि है शनि महाराज के बारे में। अभी हमने बात करी छह ग्रह तीसरे घर में, उसमें से शनि महाराज भी एक होंगे। आ, बाकी ग्रहों को थोड़ा सा इधर उधर कर लेते हैं ताकि शनि महाराज पर फोकस किया जा सके। शनि महाराज 29 मार्च को आपके तीसरे घर में आ जाएंगे। सबसे पहले तो सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन आपके लिए तो अति महत्वपूर्ण है क्योंकि लग्नेश है। तो लग्नेश का तीसरे घर में जाना अपने आप में स्ट्रांग होता है, अच्छा होता है। और शनि का तीसरे घर में प्रभाव बहुत अच्छा माना जाता है। एक प्रकार से आ, उनका एक अच्छा स्थान ये कहा गया है, जहाँ पर शनि जीवन को एक नई राह दिखाते हैं। तो अपने आप में उमंग और उत्साह भरने वाला ये गोचर होगा।
और स्किल्स का भाव है, शनि मेहनत के कारक हैं, तो स्किल्स और मेहनत जब मिल जाएगी तो जीवन आगे बढ़ेगा। आपके दूसरे घर के स्वामी हैं जो अपने से दूसरे भाव में है, लग्न से तीसरे में है, यानी कि ऑलरेडी आपके पास कोई स्किल्स है तो उससे आप लाभ कमा पाएंगे। कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा, rather than confidence self confidence, self belief बहुत अच्छा रहेगा कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। और कुछ रिस्क लेना चाहते हैं तो यही वो समय है जब आप रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि बार बार ऐसी स्थिति नहीं बनती। और शनि का तीसरे घर में होना जीवन में कंसिस्टेंसी लाता है। वैसे मकर वाले लोग कंसिस्टेंट होते हैं, आ, लेकिन यहाँ पर और कंसिस्टेंसी उनके अंदर आती है। छठी भविष्यवाणी, शनि महाराज की तीसरी दृष्टि रहेगी पंचम भाव पर। अब ये भी अपने आप में विशेष है क्योंकि लग्न के स्वामी पंचम भाव को देख रहे हैं, यानी कि क्रिएटिविटी रहेगी। लग्न के स्वामी लक्ष्मी स्थान को देख रहे हैं, यानी कि धन प्राप्ति होगी। लग्न के स्वामी पंचम को देख रहे हैं, स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और यहाँ पर ये नॉलेज का भाव है, ये स्किल्स का भाव है, तो इनका कनेक्शन यानी कि स्किल्स और नॉलेज दोनों ही मिलकर आपको आगे लेके जाएगी। स्टूडेंट्स के लिए अति विशेष है क्योंकि शनि धन स्थान के स्वामी है जो कि पंचम से दसवां है, यानी कि स्टूडेंट्स जो जॉब ढूंढ रहे थे उनको यहाँ पर जॉब प्राप्ति के योग बहुत आराम से उनके लिए बन जाते हैं, तो बहुत अच्छा है। ये थी आपकी छठी भविष्यवाणी। न, सातवीं भविष्यवाणी, शनि महाराज की एक दृष्टि रहेगी नवम भाव पर, यानी कि भाग्य स्थान पर। ये भी अच्छा है, क्यों? क्योंकि पुनः स्किल्स और भाग्य का मिलन हो गया, और जब ये होता है मैं हमेशा कहता हूँ कि सक्सेस होती है। स्किल्स होना, मेहनत करना may not always convert into success, may not ने क्या बहुत बार नहीं होता। आप देख लीजिए आसपास कौन मेहनत नहीं करता, कितने लोग मेहनत करते हैं, कितने लोग के पास स्किल्स भी होती है, क्या वो सक्सेसफुल हो पाते हैं? शायद नहीं। तो भाग्य का इंपॉर्टेंस बहुत होता है। कई बार लोग बोलते हैं कि हाँ ज्योतिष कुछ नहीं होती, मेहनत करो। मैं वही कहता हूँ कि अगर आपके भाग्य में नहीं है, आप वो चीज़ ज्योतिष ही बताएगी कि आप भाग्य में आपका समय कब अच्छा आ रहा है, कब बुरा आ रहा है। आप करते रहिए मेहनत। लोग कहते हैं कि मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ ना कि मेहनत सब कुछ होती है, मेहनत तो हर व्यक्ति करता है। जब तक भाग्य का साथ नहीं मिलता ना तब तक व्यक्ति आगे नहीं बढ़ सकता। यकीन मान लीजिए, मैं इतने सालों का अपने ज्योतिष का अनुभव कह रहा हूँ कि भाग्य के बिना सक्सेस नहीं मिल सकती। आप कितना भी मेहनत कर लीजिए, कहीं ना कहीं भाग्य का रोल आ ही जाता है। तो यहाँ पर लग्नेश का भाग्य स्थान पर योग, लग्नेश की भाग्य स्थान पर दृष्टि और स्किल्स के भाव में बैठना, यानी कि बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। हायर स्टडीज़ के लिए बहुत अच्छा है। और क्योंकि लग्नेश देख रहे हैं नवम भाव पर और नवम से सप्तम पे बैठ कर देख रहे हैं, सेकंड मैरिज के लिए नवम भाव बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जो लोग सेकंड मैरिज करना चाहते हैं, जिनकी पहली मैरिज में कोई प्रॉब्लम आ गई थी, डाइवोर्स हो गया, कुछ और हो गया, तो उनके लिए सेकंड मैरिज के योग यहाँ पर बन जाते हैं। तो ये हाँ, एक और चीज़ है, नवम भावना, जब शनि का प्रभाव नवम पे आता है तो शास्त्र कहते हैं कि वो वो व्यक्ति मंदिर बनाता है। तो अगर कहीं पे भी डोनेशन करने का मौका मिले ना, मंदिर में कहीं पे मंदिर बन रहा हो, कोई रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन बन रही हो, बहुत चांसेस है कि आपको इस ढाई साल में मौका मिलेगा, दिखेगा आपको आसपास कहीं पे, अवश्य कीजिएगा, क्योंकि एक प्रकार से ये पितृ ऋण होता है वो भी कम हो जाएगा और इसका प्रभाव बहुत अच्छा मिलता है। कहीं पे भी कोई भी धार्मिक जगह पे कुछ कंस्ट्रक्शन होती दिखे उसमें अपना सहयोग कीजिएगा, सहयोग कीजिएगा, क्योंकि वो आपके लिए ही अच्छा रहेगा। ये थी सातवीं भविष्यवाणी। आठवीं भविष्यवाणी, शनि महाराज की एक दृष्टि रहेगी बारहवें घर पर। अब देखिए धन स्थान के स्वामी बारहवें घर को देखेंगे तो क्या होगा, विदेश से पैसा आएगा और हिडन इनकम वो भी आपकी काफ़ी यहाँ पे बढ़ सकती है। इसके साथ ही शनि का आपके तीसरे घर में बैठकर बारहवें घर को देखना, कोई रोग चल रहा था उससे निकलने का मौका थ्रू दवाई, मतलब कि थ्रू मेडिसिन, मेडिसिन चेंज करके या डॉक्टर चेंज करके। कभी-कभी होता है कि ऐसा नहीं कि डॉक्टर में कमी है या इलाज में कमी है, कभी-कभी होता है कि एक डॉक्टर का मे बी डायग्नोसिस हो गया, ट्रीटमेंट हो गया, वो उतना काम नहीं करता किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए। पहले कहते थे कि उसके हाथ में शफा है, वो भी तीसरे भाव से आता है। कई लोग होते हैं ना कि अब आजकल तो खैर मेडिकल जो फैसिलिटीज़ है बहुत एडवांस होते हैं, फिर भी कई लोग आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर्स होते हैं, तंत्र में बहुत आयुर्वेद का योगदान है। मुझे याद है कि बहुत जब मैं छोटा था तो एक, एक, एक हमारे गांव में एक पुरुष होते थे, वो अकेले रहते थे, वो जॉन्डिस की दवाई देते थे और केवल एक जड़ी बूटी पहना देते थे, उसको पहनने मात्र से ना कई लोगों के जॉन्डिस ठीक हुए हैं। ये मैंने प्रत्यक्ष देखा है, जिनकी मेडिसिन से नहीं होता था तो वो शफा होता है हाथ में। तो यहाँ पे दोनों चीज़ों से आपको लाभ मिल सकता है। कैसे? डॉक्टर्स चेंज करके हो सकता है, दूसरा साथ में कोई और आ, जैसे नेचुरोपैथी हो गया, आयुर्वेद हो गया, उसको सम्मिलित करके अपने लाइफस्टाइल में आप चीज़ों को सुधार सकते हैं। मैं कभी भी नहीं कहता कि मेडिकल साइंस को छोड़िए, क्योंकि वो बहुत एडवांस्ड है और उसकी अपनी जगह है, लेकिन जो बाकी चीज़ें हैं, आयुर्वेद है, नेचुरोपैथी है, वो वे ऑफ लाइफ है, उसको फॉलो करेंगे तो बहुत चीज़ें ठीक हो जाती हैं। बट मेडिकल साइंस को मत छोड़िएगा, अगर कोई मेडिसिन चल रही है तो उसको छोड़ने का प्रयास मत कीजिएगा। तो ये भी आपके लिए एक अच्छा प्रभाव है। तो हाँ, यात्राओं के बहुत योग बनेंगे और विदेश यात्रा के भी आपके बहुत योग बन जाते हैं, क्योंकि शनि तीसरे घर में है, जो यात्रा का भाव है, नवम को देख रहे हैं जो लंबी दूरी की यात्राएं दिखाता है, और बारहवें को देख रहे हैं जो विदेश यात्रा है। तो आप में से कई लोग विदेश यात्रा काफ़ी करेंगे इस आने वाले दो ढाई साल के समय में। अभी तो हम 2025 की ही बात करें तो वहाँ पे भी बहुत योग आपके बन जाते हैं। ये थी आपकी आठवीं भविष्यवाणी। चलते हैं नवी भविष्यवाणी की तरफ, वो देवगुरु बृहस्पति के संदर्भ में होगी। देवगुरु बृहस्पति 14 मई को राशि परिवर्तन कर लेंगे और आपके तीसरे घर में आकर विराजमान हो जाएंगे, यानी कि मिथुन, सॉरी, आपके छठे भाव में आकर विराजमान हो जाएंगे, यानी कि मिथुन में। आ, बृहस्पति ऑब्वियसली बहुत विशेष ग्रह है क्योंकि जीवकारक कहे जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये बात ध्यान रखने की है कि वो अतिचारी होंगे। चौदह मई को यहाँ पे आएंगे, अट्ठारह अक्टूबर को यहाँ पे आ जाएंगे। अगर आपको याद हो तो 2024 में फर्स्ट मई को वृषभ में आए थे, 25 में कब आएंगे? 14 मई को, यानी कि एक साल से थोड़ा सा ज़्यादा। लेकिन यहाँ पर कब होंगे? केवल छः महीने में वापस आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि बृहस्पति की स्पीड अतिचारी है और ये कुछ टाइम तक रहेगी, बल्कि बाद में भी बृहस्पति की स्थिति कुछ आने वाले सालों में अलग सी है। खैर वो बाद में हम देखेंगे। तो अतिचारी ग्रह बहुत तेज रिजल्ट देता है। छठे घर में है, विपरीत राजयोग बना रहे हैं क्योंकि बारहवें घर के स्वामी छठे में, ऑब्वियसली बहुत अच्छा प्रभाव मिलेगा। पैसा रुका हुआ पैसा, बाहर से रुका हुआ कोई कार्य, बाहर से रुका हुआ कोई, कोई धन अगर आपका अटक रहा था तो वापस आपको प्राप्त हो सकता है। लीगल कार्यों में सफलता मिलेगी। उपचय भाव के स्वामी हैं, उपचय भाव में बैठेंगे, कॉन्फिडेंस रहेगा। जो चीज़ें रुक रही थी, रुकावटें जो आ रही थी, वो आपकी रुकावटें काफ़ी हद तक दूर होंगी और स्ट्रगल्स थोड़े से कम होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि स्ट्रगल्स का भाव है बृहस्पति का यहाँ पे आना, यानी कि क्योंकि अतिचारी है तो स्ट्रगल्स थोड़े से आपके वो कम करेंगे, उनको सॉल्व करने में मदद आपकी करेंगे। तो एक बहुत अच्छी चीज़ है। आ, ये थी आपकी नवी भविष्यवाणी। दसवीं भविष्यवाणी, देवगुरु बृहस्पति की एक दृष्टि रहेगी दसवें घर पर, तो ग्रोथ के कारक हैं, वृद्धि के कारक हैं। आ, तो यहाँ पर जब आपके दसवें घर को देखें तो करियर में वृद्धि होगी। बारहवें घर के स्वामी हैं तो जो लोग एमएनसी आदि में काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। बारहवें घर के स्वामी हैं तो जॉब चेंज करने का योग बनेगा, और जो विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए भी यहाँ पे बहुत योग बन जाता है, बहुत अच्छा। और क्योंकि आपके बृहस्पति छठे घर में है और उपचय भाव के स्वामी है, तो जो मेहनत करेंगे ना इस टाइम पे, उसके रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे आपको। तो ये थी आपकी दसवीं भविष्यवाणी। ग्यारहवीं भविष्यवाणी, गुरु महाराज की जो नवी दृष्टि है वो रहेगी आपके दूसरे घर पर। सातवीं पर आते हम पहले अर्थ त्रिकोण को कवर कर लेते हैं। तो उनकी नवी दृष्टि रहेगी धन स्थान पर, अपने आप में अति विशेष है। पैसा बढ़ेगा, धन के कारक है, धन के स्थान को देख रहे हैं। बारहवें घर के स्वामी है तो धन के स्थान को देखें तो विदेश से पैसा आएगा। और इसके साथ ही क्योंकि वो आ, आपके तीसरे घर के स्वामी है, धन स्थान को देख रहे हैं, कोई आपके पास स्किल्स है तो वहाँ पे उसको डेवलप करने का और उससे और धन कमाने का मौका मिलेगा। और क्योंकि बारहवें घर के स्वामी है, धन स्थान को देख रहे हैं, यानी कि हिडन सोर्सेज ऑफ इनकम है, उसमें भी आपकी वृद्धि होगी। तो ये भी आपके लिए एक प्रकार से अच्छा। और यहाँ पे अर्थ त्रिकोण को एक्टिवेट कर रहे हैं तो करियर में आगे बढ़ने के बहुत सारे अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। आ, ये थी आपकी ग्यारहवीं भविष्यवाणी। बारहवीं भविष्यवाणी, गुरु महाराज की सातवीं दृष्टि रहेगी आपके बारहवें घर पर। अपनी ही राशि है तो बारहवां घर बहुत स्ट्रांग हो गया, तो ये भी सीधा विदेश से संबंधित लाभ दिखा रहा है। मकर वालों के लिए जो अगर आप कुछ भी विदेश से संबंधित काम करते हैं तो ये साल आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि शनि का प्रभाव भी रहेगा, बृहस्पति का भी बहुत टाइम तक प्रभाव रहेगा ही, तो एक अच्छी चीज़ है।
Hidden sources of income फिर से आपके बढ़ेंगे और यहाँ पर आपको कई तीर्थ स्थलों पर जाने का अवसर प्राप्त होगा मई से लेकर अक्टूबर के बीच में। कई लोगों के स्पॉन्टेनियस प्रोग्राम भी बनेंगे, प्लान भी बनेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि बारहवां भाव अंत दिखाता है और अंत से आरंभ होता है। तो शनि बृहस्पति दोनों का यहाँ पे प्रभाव ना कहीं ना कहीं आपके जीवन को, आपके जीवन की एक नई शुरुआत करने का आपको मौका मौका देगा। कई पुरानी चीज़ को ख़त्म कर कर नई चीज़ स्टार्ट करने का अवसर देगा। तो ये भी आपके लिए अति विशेष है। यह आपकी बारहवीं भविष्यवाणी। एक चीज़ बताना भूल गया, गुरु छठे भाव में है जो सप्तम से बारहवां है। जो लोग मैरिड लाइफ में डाइवोर्स की तरफ जाना चाहते थे तो यहाँ पे एक म्यूचुअल कॉम्प्रोमाइज़ का या म्यूचुअल सेटलमेंट का योग बन जाता है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, डाइवोर्स केसेस बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं और एंड अप होते हैं यूजुअली, या तो आगे चलता रहेगा केस और प्रॉब्लम्स आती रहेगी, फिर एक बार लगता है कि चलो म्यूचुअली कॉम्प्रोमाइज़ कर लें। तो अगर आपके कोई लीगल केस चल रहे थे, स्पेशली मैरिज का केस चल रहा था कोई, तो उसमें कॉम्प्रोमाइज़ का मौका आपको यहाँ पे मिल सकता है। ये थी आपकी बारहवीं भविष्यवाणी। चलते हैं तेरहवीं भविष्यवाणी की तरफ। ये शनि और बृहस्पति के मिश्रित प्रभाव क्या मिले जुले प्रभाव के बारे में है जो बारहवें घर पर पड़ेगा। अभी मैंने थोड़ा सा अंकित किया था, इसको एलैबोरेट और करता हूँ, क्योंकि दोनों ग्रह मिलकर जब भी किसी भाव को देखते हैं तो बहुत एक्टिवेट कर देते हैं। अब आपका जो बारहवां भाव है वो बहुत ज़्यादा एक्टिवेट यहाँ पर हो चुका है। ये होगा मई से लेकर अक्टूबर के बीच में। ये समय जो है ये बहुत विशेष रहेगा। बारहवां भाव जो इनकम विदेश है वो सब तो हमने देख लिया, लेकिन यहाँ पे आप देखिए कि बारह, बारहवां घर, लग्न, धन, तीसरा, इन चारों भावों के स्वामी आपके बारहवें घर को देख रहे हैं, तो ये बहुत विशेष है। कारण क्या है, यहाँ पे आपको अपने इनकम के सोर्सेस को चेंज करने का मौका मिलेगा। यहाँ पे आपको नए डिसीजंस को लेने का मौका मिलेगा। बारहवां भाव अंत दिखाता है तो कई चीज़ों का अंत होगा। एक आपका लाइफ साइकिल यहाँ पर चेंज होता हुआ दिख रहा है, और क्योंकि लग्न के स्वामी भी इन्वॉल्व हैं, यानी कि एक पूरा नया व्यक्तित्व उभर कर आएगा। आप वो कर पाएंगे इस वर्ष जो आप बहुत सालों से करना चाहते थे, और अपने लिए जीने का मौका मिलेगा, अपने लिए डिसीजंस लेने का मौका मिलेगा, और एक प्रकार से जैसे मैंने कहा ना, एक नया काल चक्र आपके लिए स्टार्ट होगा। तो ये तेरहवीं भविष्यवाणी स्पेशली आपके लिए है। अपना, अपने जीवन का जो एक आ, आने वाला समय है ना, उस किस प्रकार से आपको प्लान आउट करना है, इससे अच्छा टाइम नहीं मिल सकता। उन लोगों को छोड़िए जो आपको रोक कर रखते हैं, उन चीज़ों को छोड़िए जो आपको रो-, रोक के रखते हैं, उन परिस्थितियों को बदलने का मौका मिलेगा जो आपको आगे बढ़ने से रोक के रखते हैं। अति विशेष ये आपके लिए योग बन रहा है। चौदहवीं भविष्यवाणी, ये तो बहुत ही अच्छा है आपके लिए, मतलब कि राहु महाराज का दूसरे घर में आना। राहु केतु का गोचर 18 या 19 मई के आसपास ही होगा। आ, थोड़ा सा ग्रहों को इधर उधर कर लेते हैं। आ, राहु आ जाएंगे यहाँ पे 18 या 19 मई को, और केतु उन्नीस, अठारह उन्नीस मई को आपके अष्टम में आ जाएंगे। दोनों साथ में ही राशि बदलते हैं।
धन स्थान के राहु मेरे हिसाब से एक सबसे सबसे अच्छा स्थान माना जाता है आज के टाइम में, क्योंकि राहु प्रैक्टिकलिटी है, राहु बाय हुक या बाय क्रुक है, और आज के टाइम में बाय हुक या बाय क्रुक ही आ, आपको पैसा कमाना पड़ता है। सीधे बन के तो पैसा कमा ही नहीं सकते। तो यहाँ पर पैसा बढ़ेगा, वाणी संबंधित कार्य है, पैसा बढ़ेगा, इनकम एक्सपैंड होगी। राहु बढ़ाते नहीं है, एक्सपैंड करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। और इन्वेस्टमेंट कहीं पे करके रखी थी वो अच्छा प्रभाव देगी और इन्वेस्टमेंट करने के नए मौके भी मिलेंगे। बहुत अच्छा है। फॉरेन से इनकम आएगी क्योंकि राहु कारक है फॉरेन के। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बोला था विदेश से संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो साल बहुत अच्छा है। और यहाँ पर गुप्त सोर्सेस ऑफ इनकम भी आपके बढ़ेंगे। इनकम के नए नए विचार और रिसोर्सेस और मौके बहुत प्राप्त होंगे। राहु की एक दृष्टि, ये थी आपकी चौदहवीं भविष्यवाणी। पंद्रहवीं भविष्यवाणी, राहु की एक दृष्टि रहेगी आपके छठे भाव पर। राहु लीगल चीज़ों में सफलता दिलाते हैं, कंपटीशन में सफलता दिलाते हैं। आ, एक प्रकार से छठा भाव आपके प्रोफेशन का भी है क्योंकि अर्थ त्रिकोण है, तो हर चीज़ में आपको लाभ मिलेगा। एनिमीज़ का अंत होगा, दुश्मनों का अंत होगा, दुश्मन आपके से हारेंगे, कंपटीशन में सफलता मिलेगी। और पुनः राहु ड्रग्स के कारक हैं। ड्रग्स की बात करते हैं तो वही नहीं जो एक प्रकार के ड्रग्स हम बोलते हैं कि जो लोगों को लत लग जाती है। ड्रग्स मतलब कि जो भी फॉर्मुलेशंस होती है, तो दवाई चेंज करने का मौका अगर आपको मिलता है, अगर आपका इलाज कोई चल रहा था, तो यहाँ पे यूजली राहु का प्रभाव क्या, प्रश्न कुंडली में भी कभी कभी आता है। अभी रिसेंटली दो तीन महीने पहले मेरा मेरे पास एक प्रश्न कुंडली मैंने लगाई थी किसी के लिए, तो राहु का प्रभाव है, तो मैंने कहा कि हाँ आप थोड़ा सा ट्रीटमेंट चेंज करके देखिए। तो मुझे याद है कि उन्होंने एक फीडबैक दिया था कि हाँ फीड ट्रीटमेंट चेंज करके थोड़ा सा अच्छा प्रभाव उनको आना शुरू हुआ है। तो राहु यूजली इंडिकेट करते हैं चेंज करिए। तो यहाँ पे अगर आपको कोई डिजीज़ है तो अपना ट्रीटमेंट या दवाइयाँ चेंज करके आप उसको आ, उस पर अच्छा रिजल्ट एक प्राप्त कर सकते हैं। तो ये है आपकी पंद्रहवीं भविष्यवाणी। सोलहवीं भविष्यवाणी, राहु का प्रभाव रहेगा दसवें घर पर और बृहस्पति भी देख रहे हैं, तो यहाँ पर तो करियर एक्सपेंड होगा ही, ग्रोथ हो, प्रमोशन हो, चेंजेस हो, सबके अच्छे के लिए अच्छा योग है। और क्योंकि बृहस्पति बारहवें घर के स्वामी है, राहु विदेश के कारक हैं। विदेश में अगर आप जॉब ढूंढना चाह रहे थे ना, बहुत सालों से भी अगर आपको नहीं मिल रही थी, इस साल से अच्छा साल आपको प्राप्त ही नहीं हो सकता। पैसा बढ़ेगा, फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी कार्य क्षेत्र में और आगे बढ़ने का बहुत मौका मिलेगा। आप अपने कॉम्पिटिटर्स को हरा पाएंगे। बहुत अच्छा योग है करियर के लिए, तो ये साल आपका बहुत अच्छा है, लाभ उठाइए। चलते हैं सत्रहवीं भविष्यवाणी की तरफ। सत्रहवीं भविष्यवाणी केतु महाराज को लेकर है। केतु अष्टम में आपके आ जाएंगे। केतु ना पुरानी चीज़ों का कारक होते हैं, पुरातन रूट्स। अष्टम भाव भी रूट्स का होता है, एंसेस्ट्रल चीज़ों का होता है। तो उनका यहाँ पे आना, अगर आपका एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का कोई केस चल रहा था ना, तो उसको सॉल्व करने का मौका मिलेगा। कई बार होता है कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के जो केसेस होते हैं ना, वो बढ़ते ही रहते हैं, मतलब कि जिन्होंने स्टार्ट किया फिर उनकी अगली आने वाली पुश्तें भी उसको लड़ती रहती हैं, लेकिन वो केस सॉल्व नहीं होते, क्योंकि कभी-कभी बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हो जाती हैं। तो यहाँ पर आपको कोई, आपका कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का केस चल रहा था, उसको कॉम्प्रोमाइज़ करके ख़त्म करने का मौका आपको मिल सकता है। अष्टम भाव गुप्त ज्ञान का होता है, केतु सूक्ष्मता के कारक है। मैं हमेशा कहता हूँ कि असल जो ज्ञान है ना वो केतु देते हैं। ज्योतिष भी जिसका केतु प्रभावित नहीं होता ना ज़्यादा कुंडली में, वो नहीं सीख पाता या नहीं प्रेडिक्ट कर पाता, क्योंकि उस सूक्ष्मता के में जाने के लिए केतु का प्रभाव होना चाहिए। इसलिए मैं कई बार कहता हूँ ना कि ज्योतिष बनना है ना तो दुख होना चाहिए जीवन में। बिना दुख आप झेले ज्योतिष बन ही नहीं सकते, क्योंकि आपको पता ही नहीं होगा कि दुख क्या है, क्या ज्योतिष बनेंगे। ज्योतिष वैसे सारा दुख का ही खेल है। एक ज्योतिष प्रैक्टिशनर होने के नाते ना हमारे पास अब दुख में ही लोग आते हैं, तो वो एक दुख का ही एक, एक ये व्यवसाय है, क्योंकि अगर आपने दुख नहीं झेला आप ज्योतिष नहीं बन सकते, क्योंकि दुख को जानना चाहिए और वो केतु अच्छी तरह से आपको दिखा कर जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़े से अब इसके नेगेटिव इम्पैक्ट होंगे, अब यहाँ पे मैं उसकी चर्चा नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पे आपको सूक्ष्मता में जाने का अवसर मिलेगा, यहाँ पे आपको बहुत चीज़ें सीखने का मौका मिलेगा, यहाँ पे आपको अध्यात्म में जाने का मौका मिलेगा और रिसर्च करने का मौका मिलेगा। बहुत अच्छा है। अठारहवीं भविष्यवाणी, केतु का प्रभाव देखिए, चार आठ बारह को कनेक्ट करेंगे तो ये असल में अध्यात्म होता है, ये असल में साधना होती है। ये वो मौका होता है जब असल में आपको अध्यात्म का ज्ञान होता है। कई लोगों को मैं जानता हूँ जो केतु के प्रभाव से पहले ना जीवन में अध्यात्म को मानते ही नहीं थे, और फिर वो आज उनकी स्थिति में जानता हूँ जहाँ पे वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर, मेरे एक बहुत जानने वाले, मैं उनको बहुत टाइम से जानता हूँ, वो ऐसे व्यक्ति थे जो भगवान में मानते ही नहीं थे, बल्कि एकदम नास्तिक, नास्तिक में भी जो एक्सट्रीम होता है ना वो, उनकी फिर केतु की दशा आई और कुछ गोचर भी बदला था 2017-18 के आसपास, आ, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं। आज वो हरिद्वार में रहते हैं, हरिद्वार नहीं ऋषिकेश में रहते हैं, सब कुछ छोड़ छाड़ कर। जो व्यक्ति धूप बत्ती भी नहीं करता था आज वो आराधना करते हैं, और अलग से, और उनकी एज भी काफ़ी है, अराउंड सिक्सटी प्लस हो चुके हैं। तो ये देखिए ये किस प्रकार का चीज़ें बदलते हैं। जो लोग नहीं मानते ना ज्योतिष, मैं कहता हूँ कि ज्योतिष समझनी चाहिए, कम से कम एक डेढ़ साल समझो और फिर उसके बाद बोलो ना कि ज्योतिष नहीं होती, हो ही नहीं सकता आप ऐसा बोलें कि ज्योतिष नहीं होता कुछ, वो समझना पड़ता है, एक्सपीरियंस या विद्या है ये, एकदम नहीं आती। तो यहाँ पर आपको अध्यात्म में जाने का बहुत मौका मिलेगा, और असल अध्यात्म, इंस्टाग्राम वाला नहीं, और ये नहीं कि बस आप अपने प्रोफाइल पे लिख रहे हैं I am spiritual person, नहीं, वो नहीं होता। अध्यात्म एक बहुत बड़ी चीज़ है और ये बहुत पर्सनल चीज़ होती है। तो यहाँ पर आपको आध्यात्मिक, आध्यात्मिक विकास का मौका मिलेगा। उन्नीसवीं भविष्यवाणी, मंगल और केतु का एक योग बनेगा, अंगारक दोष होता है, पुनः इसके बुरे प्रभाव भी होते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल अच्छी चीज़ों को देख रहे हैं, वार्षिक राशिफल में सब बताऊंगा। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, मंगल प्रॉपर्टी के कारक हैं, पुनः एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को ये होगा सात जून को, सात जून के आसपास होगा, करीबन डेढ़ महीने के लिए।
यहाँ पे एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से तो आपको लाभ मिल सकता है, सॉल्व हो सकता है, लेकिन अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में कुछ कंस्ट्रक्शन करानी थी उसका भी योग यहाँ पर बहुत अच्छा मिल जाता है। और ये दोनों जब साथ में आते हैं तो ऋण मुक्ति के भी कारक बन जाते हैं एक प्रकार से। तो कोई ऋण था आपके ऊपर उससे भी निकलने का मौका मिलेगा। और क्योंकि मंगल ग्यारहवें घर के स्वामी है, आठवें में आ जाएंगे, तो अचानक से धन तो आएगा ही, कोई रुका हुआ पुराना पैसा था वो भी यहाँ पे आपका वापस आ सकता है। बीसवीं भविष्यवाणी, सूर्य और बृहस्पति का भी योग होगा, ये होगा पंद्रह जून के आसपास, एक महीने के लिए, क्योंकि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं और सूर्य सरकार के कारक हैं, अर्थ त्रिकोण में बैठे हैं। जो लोग जॉब ढूंढ रहे थे उनको जॉब का यहाँ पे योग बन जाता है, प्रमोशन का योग बन जाता है और सरकार से लाभ भी आपको यहाँ पे प्राप्त हो सकता है। तो ये थी आपकी बीसवीं भविष्यवाणी। अब चलते हैं इक्कीसवीं भविष्यवाणी की तरफ। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बृहस्पति के बारे में होगी। जैसा मैंने कहा कि बृहस्पति महाराज अतिचारी होंगे तो अट्ठारह अक्टूबर को आपके सप्तम भाव में आकर उच्च के हो जाएंगे। तीन महीने के लिए यहाँ पे रहेंगे, लेकिन ये कुछ टाइम के लिए आ रहे हैं तो रिजल्ट भी अचानक से देंगे। तो इक्कीसवीं भविष्यवाणी, सप्तम में आए हैं, उच्च के हो गए, विवाह के योग, बिजनेस स्टार्ट करने के योग। बारहवें घर के स्वामी हैं, विदेश से बिजनेस में पैसा और विदेश से इन्वेस्टमेंट का भी योग यहाँ पे आपके लिए बन जाता है। और क्योंकि वो बारहवें घर के स्वामी हैं, अगर आपको एक बिजनेस कर रहे थे वो लॉसेस में चल रहा था पिछले कुछ महीनों से, सालों से, और आप चाह रहे थे कि आपको कोई नया बिजनेस करने का मौका मिले, तो वो भी योग यहाँ पे एक बहुत अच्छा बन जाता है। तो ये थी आपकी इक्कीसवीं भविष्यवाणी। बाईसवीं भविष्यवाणी, बृहस्पति महाराज की पांचवी दृष्टि रहेगी आपके ग्यारहवें घर पर। ये धन के वृद्धि के योग बनाता है, इच्छा पूर्ति के योग बनाता है। अतिचारी होंगे बृहस्पति तो आपको आपकी कई इच्छाएं पूरी होंगी। बारहवें घर के स्वामी है, लाभ स्थान को देख रहे हैं, पुनः विदेश से पैसा आएगा और इनकम के नए सोर्सेज आपके खुलेंगे। ये थी बाईसवीं। तेईसवीं भविष्यवाणी, बृहस्पति का एक प्रभाव लग्न पर रहेगा, यानी कि पूरे जीवन में वृद्धि होगी क्योंकि बृहस्पति वृद्धि के, वृद्धि के कारक हैं, उच्च के बृहस्पति हैं और बृहस्पति संतान के कारक है, तो उनका लग्न पर प्रभाव संतान के योग बना देता है। तो संतान का योग भी आपके लिए यहाँ पे बन रहा है और क्योंकि तीसरे घर के स्वामी हैं तो कॉन्फिडेंस भी आपके अंदर पूरा रहेगा। ये थी आपकी बाईसवीं, तेईसवीं भविष्यवाणी। इसके साथ ही सप्तम भाव में बैठकर देख रहे हैं उच्च के, तो आपको ना बहुत नेम फेम, आपका, आपकी पहचान बनाने का भी आपको मौका मिलेगा। चौबीसवीं भविष्यवाणी, बृहस्पति महाराज की नवी दृष्टि रहेगी तीसरे घर पर, बहुत अच्छा है, उनकी अपनी राशि है और एक, एक नई जर्नी आपकी स्टार्ट होगी जीवन की। कॉन्फिडेंस बहुत रहेगा, उत्साह बहुत रहेगा और एक प्रकार से ना ये वो वर्ष है जहां पर आप रिस्क लेंगे, बहुत रिस्क लेंगे और कभी-कभी आगे बढ़ने के लिए थोड़े से रिस्क तो लेने ही पड़ते हैं। तो ये साल आपके लिए एक नई जर्नी, जर्नी वैसे भी आपकी बहुत रहेगी, बहुत यात्राएं करेंगे, लेकिन जीवन की यात्रा भी बहुत आगे बढ़ेगी।
25वीं भविष्यवाणी, शनि और बृहस्पति दोनों का प्रभाव तीसरे घर पर है। शनि बैठे हैं, बृहस्पति देख रहे हैं, तो एक प्रकार से ना ये आपके जीवन में बहुत ऑप्शंस खोल देंगे, आपकी स्किल्स बहुत बढ़ेंगी, सेल्फ बिलीफ बहुत बढ़ेगा। और यहाँ पर भाग्य और मेहनत दोनों का ही योग हो गया, क्योंकि भाग्य के कारक जो उच्च के हैं और अपनी नवी दृष्टि से जो भाग्यकारी दृष्टि होती है वो शनि को देख रहे हैं जो उन्हीं की राशि में बैठे हुए हैं, तो ये तो बहुत अच्छा प्रभाव आपको मिलेगा। ये ऐसा वर्ष है, भाग्य, स्किल्स, मेहनत, एफर्ट्स, हर चीज़ आपको रिजल्ट देंगे और इन चीज़ों के संयुक्त होने पर अवश्य जीवन में लाभ होता है। तो ये थी 25 भविष्यवाणियाँ। अब उपाय की बात कर लेते हैं। ये उपाय आपको 3 शनिवार करना है। आ, अगर बीच में मिस हो जाता है तो आ, फिर दोबारा कंटिन्यू कर लीजिएगा, नहीं अगर एक बार मिस हुआ था तो अगले शनिवार कंटिन्यू कर लीजिएगा। ऐसा नहीं कि एक बार मिस हो गया दोबारा आपको 3 शनिवार करना है। ये जो जितने भी उपाय हैं इनको आपको लेकिन 3 शनिवार कंटिन्यू करना है। पहला उपाय, शनि मंदिर में जाकर आपको 4 सरसों के तेल के दिए अर्पण करने हैं। शनि मंदिर में शनि चालीसा की कुछ पुस्तकों का दान करना है और शनि देव के मंदिर में ही बैठकर ओम सूर्य पुत्राय नमः मंत्र का जाप करना है और कुछ सरसों के तेल के आ, सरसों के तेल का दान भी आपको करना है। आ, दूसरा उपाय, बजरंग बली के मंदिर में एक नारियल अर्पण करना है। नारियल पर चंदन का एक तिलक और एक और जो कलावा होता है उससे उसको बांध कर आपको बजरंग बली को समर्पित उनको अर्पण करना है। लड्डुओं का भी भोग लगाना है और बजरंग बाण का 3 बार पाठ करना है। और तीसरा उपाय है आपको गौशाला में और वृद्धाश्रम में कुछ दान करना है। ये 3 उपाय आप 3 शनिवार कर लीजिए, अवश्य आपको लाभ प्राप्त होगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।